कि नमस्कार रादे रादे हरनमादेव मैं आपका आचार देव आज इस वीडियो पे बात करेंगे संगर्स और ये दोनों आप साथ साथ चलते हैं बुद्धिवान परयाप्त मात्रा में हैं बुद्धि की कोई कमी नहीं अपने आप पे आए तो गंजे को कंगा वेज देते ह हैं हम एक सज्जन से बात कर रहा है तो मैंने उनको कहा कि आप गंजे को कंगा वेज दे सकते हो बहुत सरल बात है मैं तो उसको कंगा वेज दो जिसके पास सरी नहीं है तो वह चातर वह बुद्धि शमता लेकि आप लोग पैदा हुए हैं आपकी जो रासी है उसका नाम है कञ्ण्या राशी कञ्या लगन के जादकों के लिए अक्टूबर महा पड़िवर्तन का मा है का उत्याओर मा हुआ में बहुत कुछ चंज हो रहा है ऑब इस परिवर्तन के साथ आपके कितना दावा बैठा लेते हैं अधितना टाल मेल बैठा के चलते हैं यहीं आपके विक रासी परिवर्तन नहीं, आप लोग जादा रासी परिवर्तन ही सुने है, क्योंकि आपकी उसमें कोई तुरुटी नहीं है मित्र, तुरुटी तो हमारी है, हमारे जैसे लोग जो बैठे हैं यूटूब पे जो वो सुना रहे हैं वही तो आप सुन रहे हैं हम जो आपको बता रहे हैं वही तो आप सुन रहे हैं ना इसलिए आप सदेव नक्षत्र परिवर्तन की बात ना करके रासी परिवर्तन पे ज्यादा फोकस करते हैं तो चार ग्रह नक्षत राहु के नक्षत्र में और राहु शनी के नक्षत्र में अधावत चल लहां यहाँ 27 दिसंबर तक चलेगा लगवक तीर महीन मैं चाहता हूं कि जोतिस के मूल भूत तक्तों को आप जानती हुए चलें जिसे चोटी-चोटी साहता के लिए किसी इस्टुलाजर के पास आपको ना जाना पड़े और आपको 1500 के फीस या कुछ इस्टुलाजर तो 15-15 जार लेते हैं उनको फीस ना देना पड़े तो ज्यान मुक्ति का प्रतम द्वार है जान लेना समझ लेना मुक्त हो जाना है तो आप करने अलगन के हैं ज्यानी लोग हैं समझे जानिये परिस्थितियों के अनुशार अपने आपको ढाल लीजिए ठीक और चैनल को अवर्श अब्सक्राइब कर लीजिए मंगल और गुरु आपस में एक्स्चेंज कर रहे हैं पहले हम बात करेंगे 28 अक्टूबर तक है अब गोचरी स्थिति है सनी राहों की जो परिवर्तन यूति है वो 27 दिसंबर तक है लंबे समय तक के लिए है मंगल आपके बरतिचाड़ पर अस्टमेस है मंगल आपके बरतिचाड़ पर पराक्रमेस है ठीक है गुरु महराज आपके बरतिचाड़ में सुख के स्वामी है और सुख से सुख के स्वामी है सुख का स्वामी और सुख से सुख का सुख है, अता गुरू सुख देने के लिए कृत शंकल्फ हैं, गुरू को जब भी मौका मिलेगा वो आपको सुख ही देंगे, यहाँ परिवर्तन किस के साथ हो रहा है, मंगल के साथ, महनत के साथ, पराकरम के साथ, गुप्त चीजों के साथ समझाउता हो रहा है कभी-कभी सुरच्छा के लिए या सम्रद्धि के लिए गुप्त तरीकों से समझाउता भी करना पड़ता है यहां पो जो ग्रہ गोचर है वो गुप तरीके से समझाउता कर रहा है क्योंकि मंगल अस्टमेस हैं इस चिसको कभी मत भूलिएगा मंगल महाराज चल कहा रहे हैं आपके बर्तचार्ट पे तो मंगल महाराज भाई कर्मा भाव में चलने हैं इसके बाद लाप के घर में जाएंगे किसके नक्षत्र में चलने हैं पुनर वश्व नक्षत्र में चल रहे हैं, पुनर वश्व क्या है, वश्वत्र प्रपन्ना सक्ति लेकर चलता है, फिर इसे काम करेंगे, हम संगर्स कर रहे थे, संगर्स में सफलता नहीं मिले, कोई बात नहीं, पुनर हम प्रयास करेंगे और इस नक्षत्र के एक खास बात ह या नक्षत्र एक बार में काम को खत्म नहीं करता लेकिन दुनिया का इसा कोई काम नहीं है जो इस नक्षत्र में आप आरम करी हो खत्म नहीं हो ये भी खास बात है मतलब एक बार में तो नहीं होगा लेकिन अच्छा क्या है आप इस्टार्ट करोगे तो फिनिस ही होगा बढ़िया चीज है गुरु महाराज मंगल के मुरिग सिरा नक्षत्र में चल ले हैं मुरिग सिरा कस्तूरी कुंडल बसे मुरिग डुणने ही बनवाई ऐसे गटगट राम है दुनिया देख ही ना है कस्तूरी प्राप्त करने का नक्षत्र है लेकिन मुरिग सिरा चंचलता का नक्षत्र है और दोनों एक एक घर आगे पीछे चल ले हैं गुरु महाराज भागय के घर में है और मंगल महाराज कर्म के घर में दोनों के बीच में जो दूरी है वो सिर्फ आरद्रा की है किसकी आरद्रा की आरद्रा राहु का नक्षत्र है तफ नक्षत्र है तो इस तफ नक्षत्र के बीच में आरद्रा नामत जो नदी है या उसके बीच में पुल बनाने के लिए गुरु मंगल ने एक्सचेंज किया है, ऐसा आप कहीं दिजिए, या परिवर्त नराज जोग आपको सुख देगा, या परिवर्त नराज जोग ब्यापार में गति देगा, या परिवर्त नराज जोग आपके घर में कोई बीमार है, उसको ठीक करने के लिए है क्योंकि म्रिक सिरा जो एनाद मंगल का नक्षत्र है सल्ले क्रिया करना जानता है तो यहां पर छिजे ठीक करेगा क्या तुटी होगी तुटी होगी कि थोड़ी चंचलता बढ़ेगी तुटी एक आगरता में कमी आएगी क्योंकि मंगल सुख के स्वामी है सुख के लिए थुड़ा से द्रिष्टी दोस आएगा हर सुन्दर चीजें आपको अच्छी लगेंगी और सब के पीछे भागना दुख का कारण बनता है तो सब के पीछे मत भागिएगा राहू और शनी सनीदेव आपके बर्थे चाड़ पे पंचमेश हैं और खश्टेश है खश्टम भाव का स्वामी खश्टम भाव में ही सुखरईय है और राहू के नक्छत्र में है राहु महाराज वर्तबान में सबतंभाव में चल रहा है सातवा घर ब्यापार का घर होता है अतहा राहू महाराज आपके व्यापार में गती प्रदान करने की कोशिश करेंगे सनी देव आपके जो यत्र तत्र सरवत्र सत्रू उपस्तित हुए हैं उन सत्रू को बोलेंगे भई आप सो जाओ अप जाओ तो सनी महाराज आपके रिड रोग परिशाने सत्रू हंता योग में जाएंगे राहू महाराज चुकि आपके दामपत जीवन में जो क्लेस हो रहा था उसके उससे खत्म करेंगे उसे बोलेंगे कि आप बैटो हम दोनों समझावता करते हैं समझावता करते हुए आगे चल लहें दरसल ऐसा सब कुछ सायद ना हो पाता लेकिन होने के पीछे जो कारण है गुरू के भागे के घर में गोचर करना और बुद्ध महाराज की इस्थिती वर्तमान में आने वाले वक्त में सही होना इसलिए आफ जो परिवर्तन राजियोग है आपके जीवन में सकारातमक परिवर्तन लाने वाला है वरना राहू और शनी का एक्स्चेंज कर लेना आपके दामपत जीवन में तकलीफ देने वाला था डेफनेटलि तकलीफ देता आपके मेरेजलाइब को कोड तक घसीर देता किन्तो आपस में परिवर्तन कर लेना आप हमारे राज़ी में हम आपके राज़ी में हैं भई आप हमारा सपोर्ट करो हम आपका सपोर्ट करें हम आपके घर जा रहे हैं तो आपके घर के लिए आविस्थिक जो चीज़ें मैं ले कर जाएंगे तो यहाँ परिवर्थन राज्योग परिवर्थन का है अगर आप चूक ले नकारात्मक परिवर्थन होगा स्रेश्ट फल प्राप्त करने के लिए अपने गुरू और बुद्ध को मजबूत करके रखिए गुरू के लिए वंग्राम ग्रिम ग्रॉमसा गुर्व कि आराधना करते रहें राहू सनी दोनों सांध वस्ता में रहेंगे मंगल के नर्जी ठीक रहेगी ठीक है और गुरू के मंद्र का जाब करना स्रेश्ट फल आपको देगा तो आपका कल्यान हो अच्छा हो बेतर हो रहें सुस्त रहें मुस्कुडाते रहें आपके लिए र